samisa veg rasoi में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए नए नोटिफिकेशंस के लिए। तो आज हम बनाना सीखेंगे उत्तपम। ये दक्षिण भारत या साउथ इंडिया की बहुत ही फेमस, टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। आज की हमारी रेसिपी बहुत ही सिंपल और आसान होने वाली है, इसे आप बड़ी आसानी से घर में बना सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। उत्तपम के batter के लिए हम नॉर्मल चाय के कप से नाप के दो कप चावल लेंगे। सभी चीज़ों का मेजरमेंट हम सेम कप से लेंगे। आप चाहें तो कप की जगह कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने कोई स्पेशल चावल नहीं लिया है, नॉर्मल चावल जो आपके घर में बनाया जाता है आप वो ले सकते हैं। इस चावल को हम तीन से चार बार अच्छे से धो लेंगे जब तक पानी बिल्कुल क्लियर ना हो जाए। इसके बाद हम इसे सात से आठ घंटे या रात भर के लिए पानी में भिगो कर रख देंगे। तीन चौथाई कप हमने उड़द दाल ली है, आधा कप से थोड़ी सी ज़्यादा दाल है। हमने छिलके वाली दाल ली क्योंकि इसका छिलका हम बाद में निकाल लेंगे, लेकिन अगर आपके पास हो तो आप बिना छिलके वाली दाल ही लें। अगर आप बिना छिलके वाली दाल ले रहे हैं तो आधा कप दाल ही लें। हम छिलके वाली दाल थोड़ी ज़्यादा इसलिए लेंगे क्योंकि उसका छिलका निकालने के बाद उसमें दाल थोड़ी कम हो जाती है। उड़द दाल के साथ ही हम एक तिहाई कप चना दाल लेंगे, या आधा कप से कम और एक चौथाई कप से ज़्यादा दाल है। चना दाल से उत्तपम चिपकता नहीं है। चावल की तरह ही इन दोनों दालों को भी हम अच्छे से धोकर सात से आठ घंटे या फिर रात भर के लिए पानी में फूलने के लिए रख देंगे। आखिर में हम एक चम्मच मेथी को भी पानी में भिगोकर फूलने के लिए रख देंगे। मेथी batter के फर्मेंटेशन में मदद करती है तो इसे स्किप मत करिएगा। सभी चीज़ों को हमने रात में भिगोया था, तो अभी सुबह के सात बज चुके। चावल को हमने अच्छे से धोकर इसीलिए भिगोया था क्योंकि इसी का पानी हम batter को पीसने में यूज़ करेंगे। उड़द दाल के फूल जाने के बाद हमने इसके छिलके को निकाल दिया है। हमने छिलके वाली उड़द दाल ली थी इसलिए सभी चीज़ों को अलग अलग भिगोया था। अगर आप बिना छिलके वाली उड़द दाल ले रहे हैं तो सभी चीज़ों को साथ में भी भिगो सकते हैं। तो अब हम इन सभी चीज़ों को पीस लेंगे। batter बनाने के लिए हम एक ग्राइंडिंग जार में थोड़ा थोड़ा करके चावल, उड़द दाल, चना दाल और मेथी सभी चीज़ों को थोड़ी थोड़ी मात्रा में एक साथ लेके इसमें लगभग आधा ग्लास पानी या फिर ज़रूरत के मुताबिक पानी डाल के इसे पीस लेंगे। batter बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। ये बैच थोड़ा पतला हो गया तो अगला बैच हम थोड़ा गाढ़ा बनाएंगे। आप चाहें तो उड़द दाल और चावल को अलग अलग भी पीस सकते हैं, लेकिन एक साथ इसे पीसने से अच्छे से पिस जाते हैं। मेथी के पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसे भी हम batter को पीसते टाइम यूज़ कर लेंगे। और पीसते वक्त हमें इस बात का ध्यान देना है कि मिक्सचर को हमें गर्म नहीं होने देना है। मिक्सचर को एक साथ बहुत ज़्यादा देर तक ना चलाएं, हर पंद्रह से बीस सेकंड में खोल के फिर चलाएं इसे। पीसने के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ batter बना है, इसमें बिल्कुल भी चावल के दाने नहीं दिखने चाहिए। और ये बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, परफेक्ट है। ना इसे ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना इसे पतला होना चाहिए। अगर ये पतला होगा तो ये जल्दी फर्मेंट नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट batter बना है। ये एक लाइन में गिरना चाहिए, टूट टूट के नहीं गिरना चाहिए। इस batter को हम ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखेंगे ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखेंगे, इसे हम मीडियम कंसिस्टेंसी का रखेंगे। पीसने के बाद batter को हम हाथों की सहायता से तीन से चार मिनट अच्छे से फेंटेंगे। इससे सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल भी जाएंगी और batter में हवा भर जाएगी, जो फर्मेंटेशन में मदद करेगा। जिस बर्तन में आप batter को रखें उसमें इसके फर्मेंटेशन के लिए काफ़ी जगह होनी चाहिए। batter को अच्छे से फेंटने के बाद हम इसे फर्मेंट होने के लिए रख देंगे। तो अभी गर्मी का मौसम है तो ये आठ से नौ घंटे में फर्मेंट हो जाएगा, लेकिन अगर आप इसे नाश्ते के लिए बना रहे हैं तो आप इसे रात भर के लिए भी रख सकते हैं। सर्दी या बारिश के मौसम में आप इसे किसी गर्म शॉल में लपेट कर किचन या फिर किसी गर्म जगह पर रख सकते हैं। सर्दी के मौसम में इसे फर्मेंट होने में बारह से सोलह घंटे भी लग सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं हमने batter को फर्मेंट होने के लिए बर्तन में लगभग एक चौथाई या फिर उससे ज़्यादा जगह छोड़ रखी। तो हम इसे किसी प्लेट से ढककर इसे लगभग आठ से नौ घंटे या फिर हो सके तो दस घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए रख देंगे।
batter को फर्मेंट होते हुए लगभग 10 घंटे हो चुके वैसे तो आठ से नौ घंटे में भी फर्मेंट हो जाता है, लेकिन डिपेंड करता है गर्मी कितनी ज़्यादा है।
आप देख सकते हैं batter अच्छे से फर्मेंट हुआ है, इसमें एक फर्मेंटेशन की लेयर आ चुकी है, फूल कर डबल हो चुका है batter.
और इसमें आपको एक खट्टी खट्टी सी स्मेल भी आएगी अगर ये अच्छे से फर्मेंट हुआ होगा। तो batter को हमें हल्के हाथों से धीरे धीरे मिला लेना, हमें इसे तेज़ी से नहीं मिलाना है, वरना इसमें जो भी एयर भरी है वो निकल जाएगी तो उत्तपम अच्छे नहीं बनेंगे।
batter को मिक्स करने के बाद हमें जितने batter को उत्तपम बनाने उतना batter हम अलग निकाल लेंगे। ऐसा करने से हमें पूरे batter में नमक नहीं मिलाना पड़ता और अगर batter बच जाता है तो हम उसे फ्रिज में रख के बाद में भी यूज़ कर सकते हैं।
batter में हम फर्मेंटेशन से पहले नमक नहीं मिलाएंगे क्योंकि नमक फर्मेंटेशन को धीमा करता है।
फ्रिज में बिना नमक वाला batter रखेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। जब भी आपको batter को दोबारा यूज़ करना हो तो आप उसे फ्रिज से निकाल के दो से तीन घंटे के लिए उसे नॉर्मल टेम्परेचर पे आने दें, फिर उसे यूज़ करें।
अब नमक कितनी बात हो रही तो इसमें नमक मिला ही लेते हैं और नमक कितना स्वाद अनुसार मिलाएंगे हम।
नमक हम पूरे batter में नहीं, जितना batter हमने उत्तपम के लिए निकाला उसमें डालेंगे। और अगर आपको और batter की ज़रूरत पड़ती तो और batter लेकर उसमें नमक डालकर यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको लगता है कि आप पूरा batter एक साथ यूज़ कर सकते हो तो आप पूरे batter में भी नमक डालकर उसे यूज़ कर सकते हैं। नमक डालने के बाद हम इसमें एक चौथाई cup या फिर बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि batter थोड़ा पतला हो जाए। हमें इसे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है।
नमक और पानी डालने के बाद हम इसे हल्के हाथों से एक ही डायरेक्शन में घुमाते हुए मिलाएंगे। इसे तेज़ी से ना मिलाएं वरना इसमें जो भी एयर भरी होगी वो निकल जाएगी। इसे हम इतना ही पतला करेंगे कि एक सीधी लाइन में गिरे और गिरने पर सरफेस पर रिबन ना बने।
batter बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा तो ये फैलेगा नहीं और उत्तपम बहुत ज़्यादा मोटे बनेंगे। उत्तपम के लिए हमारा परफेक्ट batter बनकर तैयार है।
उत्तपम के ऊपर डालने वाली सब्जियों में हमने एक गाजर, एक शिमला मिर्च, एक प्याज, एक टमाटर और पाँच से छः बीन और इसी के साथ सात से आठ करी पत्तों को महीन टुकड़ों में काट लिया। आप चाहें तो गाजर को घिस भी सकते हैं।
उत्तपम बनाने के लिए हमने नॉर्मल लोहे का तवा लिया जो आप सभी के घर में होगा, जिस पे आप रोटी बनाते हैं। हमने कोई डोसा तवा या फ्लैट तवा नहीं लिया। सबसे पहले हम तवे को तेज आंच पे ग्रीस करेंगे। इस पर हम एक से डेढ़ चम्मच तेल डालेंगे। इसके बाद हम इस पर पानी के छींटे मारेंगे। फिर हम एक प्याज का टुकड़ा लेकर उसे पूरे तवे पर रब करेंगे और गैस की आंच हमें तेज रखनी है जब तक हम तवे को ग्रीस कर रहे हैं।
आप चाहें तो प्याज की जगह टिश्यू पेपर भी यूज़ कर सकते हैं।
आखिर में जब हमें batter डालना होगा तो हम गैस की आंच को धीमा करके तवे पर अच्छे से पानी डाल के तवे को थोड़ा ठंडा करेंगे और जो तेल की चिकनाहट है उसे हटाएंगे। ऐसा हम इसलिए करते हैं ताकि उत्तपम तवे पर हल्का सा चिपक कर इवनली कुक हो और साथ ही हम तवे को ठंडा करते हैं ताकि ज़्यादा गर्म तवे की वजह से उत्तपम जले ना। तवा अच्छे से तैयार है तो अब हम उत्तपम बनाएंगे। उत्तपम बनाने के लिए हम डेढ़ चमचे batter को तवे के ऊपर डालेंगे।
इसके बाद हम batter को बीच से किनारे की ओर आहिस्ता आहिस्ता हल्के से फैलाएंगे।
क्योंकि हम इसे नॉर्मल तवे पर बना रहे हैं इसलिए batter बीच में जाके इकट्ठा हो जा रहा है, इसलिए हमें इसे फैलाने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर आप डोसे तवे या फिर फ्लैट तवे पर इसे बना रहे हैं तो आपको इसे फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। batter डालते टाइम गैस की आंच को धीमा रखना है हमें। batter अगर आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसे सही कंसिस्टेंसी पर लाने के लिए और पानी मिला सकते हैं।
batter को अच्छे से फैलाने के बाद आप देख सकते हैं इसमें छेद बनने शुरू हो गए। तो इसके सूखने से पहले हम इसके ऊपर सब्जियां डाल देंगे। तो हम महीन कटी हुई गाजर, बीन, प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर को हम इसके ऊपर डाल देंगे। आप इसमें से कोई सब्जी नहीं डालना चाहते तो आप ना डालें। करी पत्ते को हमने बीन के साथ मिलाकर डाला है। सब्जियां डालने के बाद हम इसे हल्का सा ऊपर से दबाएंगे। इसके बाद हम इसे धीमी आंच पे दो मिनट के लिए या फिर जब तक ये सूख नहीं जाता तब तक के लिए इसे पकाएंगे। आप चाहे तो इसे क्रिस्प करारा करने के लिए तेल या घी डाल सकते हैं, हम यहाँ पे नहीं डाल रहे हैं। दो मिनट बाद ये अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे साइड से निकालेंगे, ये बड़ी आसानी से निकल जाएगा। इसके बाद हम इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद इसे दूसरी साइड से भी दो मिनट के लिए धीमी आंच पे पकाएंगे। दूसरी साइड से भी दो मिनट पकने के बाद हम इसे पलट लेंगे और इसे प्लेट में निकालेंगे और हमारा पहला उत्तपम बनके तैयार है। इसके आगे आपको जितने भी उत्तपम बनाने उसके लिए तेज आंच पर तवे पर एक चम्मच तेल डालें। उसके बाद उस पर दो से तीन बार पानी के छींटे मारकर तवे को क्लीन कर लें। इसके बाद इस पर batter डालें। हमें बस एक बात का ध्यान देना, batter डालते टाइम और batter डालने के बाद उत्तपम के पकने तक हमें गैस की आंच को धीमा या फिर मीडियम रखना है, तेज नहीं रखना है। साथ ही आप चाहें तो सारी सब्जियों को एक साथ मिलाकर भी उत्तपम पे डाल सकते हैं। बाकी का प्रोसेस सेम पहले उत्तपम की तरह ही रहेगा। हमारा दूसरा उत्तपम भी तैयार है। इसे हम नारियल और मूंगफली की चटनी के साथ सर्व करें। इन दोनों ही चटनियों की रेसिपी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन या वीडियो के अंत में एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं और रेसिपी से जुड़े क्वेश्चन के लिए हमें कमेंट करें और वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अंत में वीडियो देखने के लिए आपको हमारा धन्यवाद।